खेलों में प्रतिभाओं को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बीते वर्ष से राजीव गांधी शहर और ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन शुरू किया था। सरकार की ओर से प्रदेश स्तर पर जीतने वाले खिलाड़ियों को दो प्रतिशत नौकरियों में अतिरिक्त कोटा देने का वादा भी किया था। सीकर जिला मुख्यालय पर आयोजित हो रहे शहरी और ओलंपिक खेलों में शामिल खिलाड़ियों से एनडीटीवी की टीम ने बात कर जानने की कोशिश की है कि सरकार अपने वादों पर कितना खरा उतर सकी है। साथ ही खेलों में अपेक्षित सुधारों के बारे में भी खिलाड़ियों की राय जानी है। देखिए सीकर से एनडीटीवी के संवाददाताओं की ये खास रिपोर्ट।
गहलोत की ओर से ग्रामीण और शहरी प्रतिभाओं को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से गांवों और शहरों में ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जा रहा है, जो पहले ग्राम स्तर पर आयोजित हुए, उसके बाद में ब्लॉक स्तर पर और अब जिला स्तर पर। जिला स्तर पर जो टीमें जीतेंगी वो आगे राज्य स्तर पर खेलेंगी। इन खेलों से खिलाड़ियों को क्या फ़ायदा हुआ और उनके क्या सुझाव है, इस बारे में हम इनसे बात करेंगे और जानना चाहेंगे। आप ग्रामीण ओलंपिक में कहाँ भाग ले रहे हो, इस आगे क्या फ़ायदा है और क्या सुझाव है?
मैं दातारामगढ़ ब्लॉक से है। हमारी वॉलीबॉल की टीम आई थी, क्रिकेट की टीम आई थी और वॉलीबॉल में शूटिंग की टीम आई थी। अभी वॉलीबॉल की टीम हमारी फाइनल में पहुंची है, फाइनल होगा कल। तो खेलों से फ़ायदा हो रहा है खिलाड़ियों को, एक तो शारीरिक रूप से स्वस्थ होते हैं, एक आगे बढ़ने का मौका मिल रहा है। लेकिन इसमें एक कमी नज़र आ रही है कि ये पिछले वर्ष से स्टार्ट हुआ था, लेकिन इसमें जो अतिरिक्त कोटा देने की बात हुई थी कि जो खिलाड़ी प्रदेश स्तर पर जीतेंगे उनको दो परसेंट, जैसे कोई नौकरी में जाएंगे तो दो परसेंट एक्स्ट्रा उनको बेनिफिट मिलेगा, जिससे उनको कम मार्क्स में भी वो पास हो जाएंगे। लेकिन उसका भी हमें कोई अंदाज़ा अता पता नहीं है कि उसका दो परसेंट मिला है, कब तक मिलेगा। पिछले साल जो टीमें जीती है उनको अब वो मिला है कि नहीं मिला, वो अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है। तो हम यही चाहते हैं सरकार से कि अभी चुनाव का समय भी है कि अब चुनाव होने वाला है दो तीन महीने बाद, तो हम यही गुजारिश करेंगे कि ये खेलों का प्रोग्राम ऐसे ही अगली सरकार में भी कंटिन्यू चलता रहे और दो या तीन परसेंट एक्स्ट्रा वो हमें सर्टिफिकेट दे खिलाड़ियों को, जिससे उनको नौकरी में, जॉब में फ़ायदा मिले।
तो इनका ये कहना है कि इनसे खेलों से लाभ तो इनको हो रहा है, लेकिन अतिरिक्त कोटा जो इनको खिलाड़ियों को दिया जाए जो राज्य स्तर पर खेल के आते हैं, और से भी हम जानना चाहेंगे। बताइए भैया, आपके क्या सुझाव है खेलों को लेकर ग्रामीण ओलंपिक को?
खेलों के यानी जो ग्रामीण में जो प्रतिभा है वो उभर के आ रही है धीरे धीरे। ऐसे ब्लॉक पहले पंचायत पे हुआ, फिर ब्लॉक पे हुआ, अब डिस्ट्रिक्ट पे हो रहे हैं, इसके बाद में स्टेट पे होंगे। तो गांवों से जो हर गांव में हर हर खेल की प्रतिभा उभर के आ रही है धीरे धीरे। इसमें अच्छा गवर्नमेंट भी अच्छा वो प्रोत्साहन कर रही है। और इसमें थोड़ा सा ये है कि इसमें नौकरी के लिए जो सर्टिफिकेट हैं वो भी उनको देने में असमर्थ है, वो कोटा उपलब्ध करवाए।
आप बताइए भैया, आपके क्या सुझाव है खेलों को लेकर के, क्या सुझाव है इसमें और क्या सुधार होना चाहिए खेलों में, ओलंपिक खेलों में?
हाँ जी। जी, जो हमारे जो ग्रामीण ग्रामीण ओलंपिक है, जो ग्राम से मतलब गांव से उठ करके जो बच्चों का मतलब जो खेल होता है वो उभर कर आ रहा है, उस खेल को मेरा ये सुझाव है कि खेलो इंडिया जैसे खेलों तक जोड़ना चाहिए, क्योंकि जो बच्चे यहाँ पे प्रदेश स्तर पे खेल के बाद में उनका कोई फ्यूचर नहीं दिख रहा है, तो इस चीज़ को मतलब इंडिया स्तर पे जैसे इंटरनेशनल नेशनल स्तर पे इसको जोड़ना चाहिए, जिससे कि आगे बढ़ने में ज़्यादा समस्या ना आए। ये हमारा सुझाव है साहब।
तो इन्होंने ये भी बताया कि इन खेलों को आगे नेशनल और इंटरनेशनल आगे तक इनको खिलाया जाए। और इनसे और बात करेंगे। बताएं भैया, आपके क्या सुझाव है खेलों को लेकर?
जो भी हमारा सुझाव यही है कि जो भी बच्चे उभर के आ रहे हैं उनको आगे कोटा दिया जाए, सरकारी नौकरियों में जो भी है जितने भी है मार्क्स हैं उनको दिया जाए और ये निरंतर चलनी चाहिए, निरंतर जारी रहना चाहिए खेल प्रतियोगिताएं।